साथियों किसाम संगर्ष जट्टे जो चार जट्टे चले थे 20-22 दिन का जो ये जट्टे चले देशवर में कुल मिलाके 20,000 से जादा किलोमितर ते करके दिल्ली तक आके पहुंचा है लाखों किसान, केतमस्दोर, गरीब, भूमिहीन, डलिक, आदिवासी से हम रास्ते बर में मिलते आए हमारे ये जट्टा जो विरुदुनगर, तमिल्नाच से चले ये कुल मिलाके लगवग 6,000 किलोमितर 20 दिन यात्रा करके दिल्ली में पहुंचा रास्ते बर हमको क्या देखने को मिला, किसान बेहाल है इस दो, दाई साल का मोधी सरकार के समय में किसान बहुत दुकी है एक अबूत पूर्व क्रिशी संकत देश में है साथियो, पिछले 25 साल का आर्टिकुदारी करन के नीतिया जो बदल बदल के आने वाले कॉंग्रस और भाजपा सरकार लागुद किये इस 25 साल में जो क्रिशी संकत देश में हुआ कुल मिला के 4 लाग से अधिक किसान खुद कुशी करने में मजबूर हुए हमारे ये जो जट्ता शुरू होने वाला था कन्या कुमारी से जो जट्ता शुरू होने वाला था तो अचानक हमको हमारे दक्तर में एक धंकी का चित्ति मिली अपने आपको नातुरान गोड़से का नाम से एक संगतन गोड़से का नाम समाज कल्यान संस्ता नाम का एक संगतन ये हमको धम की दिये कि अगर कन्या कुमारी वालो जट्था केरल का मुख्य मंत्री पिंडराई विजन उद्गाटन करेंगे तो हम बं का धमाका करेंगे साथियों हम इनको कहें अकिल बार के किसांसबा 1936 में बना एक क्रंतिकारी संड़तन है ये अंग्रेश समराजवाद के खिलाब समुन्तवादी जमिनदारों के खिलाब जातिवाद और कटरपंती तक्तों के खिलाब लड़ते हुए काफी पुर्बानी दी है आपके घंकियों से देश का आजादी का लड़ाई से जो गड़ारी किये आपके घंकियों से हम डरने वाले नहीं है इनको सभी हिमत नहीं हुआ हम उनके गल्ब मानने जानने वाले नागपूर से भी होके आए वहां से भी खुल के किसान का हित के लिए किसान खेत मजदूर का हित के लिए हम बात रखे किसी का हिमत नहीं हुआ और हम कहें नॉम्बर 24 को किसान खेत मजदूर दलित आडिवासी जो दिल्ली में इकटा होंगे आपका करारा जवाब देगा और आज वो जवाब आप लोग दिये हैं साथियों जो कंग्रेस का सरकार का घोटाला था जन्विरों की नीतिया थे उससे जो बेहाल जनता था उस भुशा का इस्तबाल करते हुए और काफी लुभाव में वादे देते हुए नरेंद्र मोधी ये कहते हुए आए कि हम आएंगे तो मित्रों आप सभी के दिन अच्छे दिन आएंगे साथियों ये कहें कि किसान को स्वामिनातन कमिशन जो वादा किया उपद इनके खर्क पर कम से कम 50 परसन जोड़के नियूंतन समतन मूली देंगे वो कहें किसान का खुदकुशी आत्मत क्या बंद होगी नरेगा जो ग्रामिन रोजगार योजगा है इसमें कम से कम 200 दिन का काम और 300 रुप्या मजदूरी देंगे और ये भी कहते हाएं कि हम आएंगे तो किसान का जमीन जो है उसको बचाएंगे तॉर्क्रिक लूट से बचाएंगे और किसान के सहमती बिना खेत मजदूरी के सहमती बिना जमीन नहीं लेने देंगे सरकार में आने के बाद एक हफ्ते के अंदर हमारे किसांसवा से खुद मैं और महासचे हूँ हनम बल्ला हम लोग गय के खृशी मंत्री से मिलने हम बोले आप जो वदा किये स्वामिनातन कमिशन का शिफारस लागू करने का उसको लागू कीजिए वो कहे कि ये चुनाओ के समय में हम लोग काफी कुछ बोलते हैं इसको आप गंबी रूप से मत लीजिए ये नहीं लागू कर सकते हैं और कुछी दिन बाद भाजपा का अध्यक्स अमित्शा कहे वो सब सिर्फ चुनाओी जुमले थे फिर इस सरकार कोट में एक अटिडविट देते हुए ये कहे कि हम नहीं दे पाएंगे पर कुछ सरकार है केरल में वांपंती सरकार है जो धान खरीकती है तो कम से कम 4-500 रूपया अधिक बोनस किसानों को उत्वादन के लिए बोनस देते हुए खरीकती है तो ये सरकार क्या करती है किसान विरोधी सरकार ये सरकारी दस्कावेज निकारते है कि आप अगर न्यूंतन समर्तन मुली जो केंदर ग्वारामिन में किया है उससे ज़ादा देंगे तो हम आपसे खरीद नहीं करेंगे ये कुटा और घास का कहानी आप लोग सुने होंगे कुटा घास खाएगा भी नहीं गाई को घास खाने भी नहीं देगा नरेंद्र मोदी किसान खेत मजदूर के लिए कुछ अच्छा करेगा भी नहीं कोई और करे तो उसको भी करने नहीं देगा ये हालत है, सातियों किसानों का खुदकुशी बड़ा है, एक बिन में लगब किसान खुदकुशी कर रहे हैं फासपा साशित महरास्रा में पिछले साल 3300 किसान खुदकुशी किये और साथियो माराश्रा में मैं दो हफ्ते पहले गया था तब देखा कि वहाँ कुपोशन के चलते पांच मैने में नाव हजार पांसो तिर्शक बच्चे मरे अश्यरिय के साथ मैं दोजार पंद्रा का आप में देखा तो 21,000 बच्चे कुपोशन से मरे हम पूछना चाते हैं मोदी से क्या यही आपके अच्छे दिन है ऐसा मौबत है देश का कि खिसान का आत्मात्या बढ़ते जा रहा है इतना ज़्यादा संक्या में कभी नहीं हुआ फिर यह बात हुआ कि नूंतं समर्तं जो नूंतं वेतं जो है नरेगा में कम से कम 300 रुपया और 200 दिन का काम राफ्ते बर में किसान केज मज़ूर हमको बोले कि दिन एक साल में 34 दिन भी काम नहीं मिला चेमा ने एक साल पहले काम किया अभी तक मज़दूरी नहीं मिला 200 रुपया तमिल्नाड में यूंतं मज़दूरी है 90 रुपया भी किसान को नहीं मिला और पूरा रास्ता हम देखे कि सुका ग्रश कि लाका में फसल पूरा नस्त है ना फसल भीवा का पैसा ना कोई मौज़ास इस सरकार दी है साथियों हम कुछ दिन पहले भूमी अधिकार अंदोलन के साथियों के साथ हम गए थे गुज़राप वहां के किसान खेत मज़दूर भाई बहन हमको बताए कि ये जो देश बर में गुज़राप मौडल के नाम से ये लोग चलाए है ये कोई गुज़राप मौडल नहीं है ये मौदामी मौडल है ये मौदी और अदामी का लूट का मौडल है ये आपका जल जंगल जमीन और ठानित संपत्ति का लूट का मौडल है वही लूट का मौडल आज यहाँ चलाए है वो करे के जमीन नहीं चीना जाएगा सरकार में आके छे माइने के अंदर वो एक अध्यादेश ले आए जिसके अनुसार जमीन लेने के लिए किसान का सहमती का जरूर्ट नहीं था क्या करें एक छोटा हस्ताक्षर लगाने के लिए आपका पाकेट में जो कलम है वो चाहिए तो हम जबर्दस्ती में चीज़ सकते आपसे अमरोज करना पड़ता है और हस्ताक्षर के बाद दन्यवाद सहित उसको वापस लेना होता किसान का जीवनादार खेट मजदूर का जीवनादार जो जमीन जो उनका जीवन से जान से प्यारा है उस जमीन को लेने के लिए आप से पूछने का ज़रूप लिए ये नरिंद्र मोदी का कहना था हम करें इसको नहीं मांते देश के सभी खिसान खेट मजदूर संगटन जन संगटनों का एक जुट एक संगर्स चले भूनी अधिकार आंदोलन मां का एक जुटता बनाए हम और देश बर में हजारों खिसानों का आंदोलन चला हम देखें कि 300 से अभी जिलाओं में ये जो काला कानून था उसको जलाया गया और इस सरकार गर के मारे उस कानून काला कानून को वापस लेना परा इस एश्टा को और व्याफ़क करने का ज़रुरत है अभी हो भाजपा शासित प्रदोस्यों में तेलिगाना अंगर प्रदेश माराशना अंगर प्रदेशों में इससे भी खतरनाक कानून ले आने का कोशिश कर रहे हैं उसका भी हम रोकेंगे साथियों देश बर में एक जुट संगर चल रहा है तब क्या कर रहे हैं देश में घरम के नाम से जाती के नाम से दुश्मनी डरार पैदा करने का कोशिश कर रहे हैं इसके खिलाफ हम लोग को एक जुट होने का ज़रुरत हैं हम देखे कैसे अकलाफ को मारा गया कैसे लाकेहार में दो मुसल्मान युट को मार के पैद से बांदा गया और उना में कैसे चार गलित को मार के पूरा उना में घसीता गया इसके खिलाफ एक व्याकत एक्ता बनाने का जरूत है उस एक्ता का ही संदेश इस किसान संदेश जाते से हम ले आए साथियों केस्वर में हम देखे एक नया नोटन की इनका नोटबंडी के नाम से काला दंगन करने का नाम से यह क्या कर रहे? आपका खून पसीने का जो पैसा है उसको बदा रहे क्याना काला दंगन है लंबा कदार में लोग खड़ा होने में मज्बूर हैं साथियों यह आपका खून पसीने का जो मैनध का कमाई है उसको जमा करने जाएंगे तो हो तेरे कि आपका उन्ली पर काला स्याही लगाएंगे हम के तेरे आप अगर स्याही लगाना है पहले मल्या पर लगाओ स्याही लगाओ अंबाली पर लगाओ स्याही लगाओ अदनी मोदी का लगोटिया यार्ट को स्याही लगाओ साथियों ये संगर सभी शुरू हुआ है ये जन्सलाब मोदी देख ले ये तुमारे लिए चेता हुए है साथियों हम कहते हैं यहां किसान आए है कि इस लूट की सरकार मोदानी सरकार को ना हम कर्जा देंगे ना कर्जा देंगे ना हमारा जमीन देंगे जमीन हमारा हग का है नारा लगाई ये कम है जमीन हमसा हग का चे लरेंगे लरेंगे इंकलाफ अरवाज दो दनाज साथ जमीन हमसा है